पुली कुतुबशाही कालीन कवी गवासी फुर्चीदा वेगम शोचात्रा मानू कुतुबशाह के जमाने में शायरी शुरू की होगी उसकी इप्तेदाई जिन्देगी उसरत में बसर हुई वो सरकारी मुलाजिम था और यहां उसकी गुजर आउकात का जरिया था गवासी सुल्तान मुहम्मद कुली कुतुपशा के शाशनकाल में कविता करना आरम्बकर, कावी के शेत्र में चमके और सुल्तान अब्दुल्हा कुतुपशा शाशनकाल 1626 से 1672 में ये राजकवी के पद पर आसीन हुए गवासी, बज्जी और मुहमद कुली कुतुपशा के मुकाबले में कम उम्र थे इन्होंने अपने उपनाम को गवासी, गवास, गवास और गवासिया आदिय विभिन रूपों में प्रस्तुत किया है जो इस प्रकार है गवासे इस जक्के मिर्मल निश्चल गुजार में बातां के फूला सुभारिया सोड़ू रंगीला ज़ाड में गवास जो उपनाम आया है वो उसकी एक पंक्ती है इस दौर के नारियों में तु ए नास भरी आज गवास की आखिया में दिसे सब ये अजब तर गवासी जैसे की शब अक्सर हम प्रयोग करते ही हैं और बहुत सरे पंक्तियों में उनका नाम भी आया है उसकी एक पंक्ती है गवासी मिश दिवाने को नहीं जरई खबर कुछी हूँ जो का गाता हूँ का अचता हूँ किस संगात फिरता हूँ गवासी की शिक्षा तथा काव्य गुरु आधी के संबंद में अवशक प्रामानिक जानकारी का अभाव है उन्होंने अपने काव्य में ना तो किसी कवी की, प्रशन्शाही की और ना किसी को आधर्ष माना जतनकर तनकु साजे सो हमी हैं, दिलांको मस्त बाजे सो हमी हैं, खलख में खोल कहने दर्द अपना, गवासी सक्त लाजे सो हमी है इन्होंने नीजी प्रदिवा के आधार पर निरंतर अभ्यास करके अपनी विशेश पहचान बनाई थी हुनर की गवी का सो मैं बाग हूँ, बचन के उत्तम गंज का नाग हूँ सकेक और मिलने मेरे तौर में की रुस्तम हूँ मैं आज के दौर में गवासी ने अपना प्रारंबिक जीवन गरीबी में बिताया, प्राया आर्तिक संकटों को भोगते रहे, जीवन की जटिल विशमताओं को उन्होंने मस्तवी सैफल मुलूग वबदी उल्जमाल में वानी दी है के घंगीन हूँ मैं सक्त संसार थे, धरू जगदगे लाग इस आजार थे, परेशानगी में जम्या खयाल में, ले आया हूँ ऐसे रत्न धाल में सुल्तान अब्दुल्ला कुत्बशा के दर्बार में स्तान प्राप्त होने के पस्चात, गवासी के भागिया का सितारा चमकने लगा सुल्तान ना केवल उन्हें आश्रे प्रदान किया, अपितु उनको फसाहत आसारी की उपादी से सम्मानित भी किया वे सुल्तान के प्रती कृतग्यता प्रकट करते हैं, हजार शुक्र जो खुश हो के युशह आरीव, खिता मिंजबु दिया है फसाहत आसारी सुल्तान अब्दुल्ला कुतुप शाह इस बात से खुश थे कि उनका राज भी गवास जैसे योग्य, ज्यानी, दार्शनिक, प्रशाशक, राजनिती मर्मग्य, दूर द्रश्टा तथा काव्य का स्वामी है गोलकुंडा थदा बीजापूर के मैतरी संबंदों में घनिष्टा लाने कश्रे गवासी को प्राप्था वह ना केवल राजदूत की भूमिका में ही सफल रहे, बलकि व्यवहारिक रूप से सांस्कृतिक दूत सिध्ध हुए बीजापूर भेजे जानी के पूर्वी गवासी की मस्तवी सैफल मुलूग वा बदी उल जमाल प्रकाश में आ चुकी थी यही कारण है कि बीजापूर के महानकवी नुस्रती गवासी की मस्तवी सैफल मुलूग वा बदी उल जमाल को आदर्श मानते हैं उनका कहना है उनकी पंक्ती है हिकायक मने लग गम्मत के संगात कित्ते आये यूँगो यकायक यूबात कि क्या शायरां फार्सी खुशकलाम गएकर अपस फंग में हिक्मत तमाम पड़ी कुछ गवासी तबी कर खयाल किया ताजा बाग बदी उल जमाल बीजापूर के राजकवी नुस्रती के अत्रिक विख्या दखिनी कवी मुकीमी नेवी मसनवी चंदर बदलवा महयार में गवासी का श्रधापूर्ण उले किया है जबां का इत्ताहू सचा जोहरी करो नित सुखत सुगुहर गुस्तरी इनायत जो उसको हुई मुझ उपर यू तब नजम खिस्ता किया सरबसर गवासी ने गोलकुंडा और वीजापूर में जो ख्याती प्राप की थी वह बहुत कम दखिनी कवीयों के भाग्य में आई थी उन्होंने नाकेवल समकाली इन कवीयों पर अपनी छाप छोड़ी बलकी परवर्ती कवीयों को भी कुछ कम प्रभावित नहीं किया इसका परिणाम या हुआ कि गवासी का नाम दक्षिन से उत्तर भारत तक गया लोग उनकी महानता की बाते करने लगे यही कारण है कि मीर तकी मीर जैसे उर्दू के महानकवी भी गवासी का उल्ले किये बिना नहीं रह सके नुकातु शहरा में मीर तकी मीर ने गवासी को शद्धानजली अर्पित करते हुए यहाँ शेर कहा है जो कोई इस मरगे दिल में बिरहा का बोज़ बोता है तो हरगिस उसके बाता में गुल ए उमीद होता है गवासी ने स्वैम लिखा है कि वह हिंद के कवियों में अपरिशित नहीं है लोग दक्षिन के अत्रिक भी उनको जानते हैं गवासी हो मशूर हूँ इस सल्तनत के भार में तूतियां सब हिंद के रगवक्त करे त्यू आज खुश गुलकुंडा राजे के छटे सुल्तान अब्दुला कुतुपशा का शाशन समाप्थ होने के साथ ही गवासी का नाम मानो गुमनामी के सागर में डूग गया स्वयम गवासी अपने साहितिक जीवन के अंतिम दिनों में चाहते थे उन्हें सत्पत पर चलने की शक्ती मिले गवासी परम परमेश्वर के प्रती धड़ आस्ता रखने लगे जीवन के अंतिम चरण में अपनी कुछ आकान शाय इस प्रकार व्यक्त की अवल उमीद मेरे दिल में है यही हर साथ जोनी त्रफीक हो तौफी के हक अच्छे मिंज साथ दो जिस उमीद यही है जो तंदुरुस्ती सू मिंज इस जहान में खुदा देवे बेशुमार हयात बड़ी उमी सु सदा खुदा का इश्क मेरे सीने में जलका अच्छे सूरज की धात उमी चोदवी यू है जो मिंज गवासी पर दयासु चहारदा मासूम का अच्छे हर साथ मसनवी तूती नामा में गवासी सामाजिक जीवन से उदासिंता प्रकट करते हैं वह खुदा की इबादत में लीन हो जाना चाहते हैं गवासी संसार से अनासक्त होकर प्रातना करते हैं कि उनके मन में कोई संसारिक इच्छा शेश ना रहे गवासी अगर तू है सचला गवास गवास लगा इश्क अपने खुदा साथ खास जो कुछ ख्वास तेरा है सब उस पो छोड़ दुनिया के इलाखे तेले दिलकू तोड़ गवासी ने अपना कवी जीवन गजल और कसीदे से आरंब किया तस पस्चाथ आखे नकावे के शेत्र में प्रवेश किया अब तक गवासी की तीन मस्नवियां प्रकाश में आई हैं वे हैं सैफल मुलूक वबदी उल जमाल तूती नामा मैना सत्वन्ती सैफल मुलूक वबदी उल जमाल ग्रंत अलीफ लैला की प्रसित कहानी पर आधारित हैं जिसमें 14,000 पंक्तियां हैं इसमें मिश्र के राशकुमार सैफल मुलूक और चीनी राशकुमारी बदी उल जमाल के प्रेम की कहानी हैं यहां गवासी की मौलिक रचना नहीं है किन्त मौलिक रचना से कम भी नहीं है सैफल मुलूक और उल जमाल को भले ही फार्सी का दक्षिनी काविया अनुवाद मान लिया जाए परंतु स्वीकार करना पड़ेगा कि गवासी ने शब्द अनुवाद नहीं किया चुनी हुई घटना को मौलिक धंग से प्रस्तुत किया तूति नामा का अनुवाद है जो यो दास्ता बेबदल फार्सी मेरे इंतेहां का हुआ आर्सी तूति नामा गवासी की दूसरी मस्नवी है जिसमें सामी भक तोते की वेक शीलता एवन पत्ति के चरित्र पर प्रकाश डाला गया है बक्षी के तूति नामा के आधार पर गवासी ने अपने दक्षिनी तूति नामा में कुल 45 कहानियों को काव्य बद किया है बहुत सी कहानियां उपदेश पर रख है कुछ कहानियां कुल्टा स्त्रीयों से संबंदित है गवासी की मैना सत्वंती का मूल्श्रोत हमीदी कृत्फार्सी रचना इस्मत नामा माना गवासी की मैना सत्वंती का आधार वे सवी भारतिय कथाएं हैं जिनका आधार नारी सत अत्व जो नारी के चरित्र को आधर्शी एवं गौरशाली बनाती थी गवासी की मसनवी एक अत्यन्त ही उद्देश पूर्ण कृती समझी जाएगी जिसका आधार शहन शीलता, शालीनता एवं पवित्रता पर निर्भर है इसमें पाप उसका कभू में टुक एक पतीवरता मैना सो है नाव नेक इसके अलावा गवासी ने 138 गजले कुलियाते गवासी के नाम से लिखी हैं डॉक्टर श्रीराम शर्मा के अनुसार भाव कविता में गवासी की समता दखीनी का कोई अन्य कवी नहीं करता गवासी की गजलो में रहस्यवादी आसार परियाप्त मातरा में प्रयुक्थ हुए हैं घूंगट खोल रुकसार दिखला यकतिल नकरलाज मिंजसु नकरलाज आज दखिनी कवी गवासी ने अपनी गजलों में आलमे फिराक अर्तात विरा का बड़ा ही मार में खितरन किया है उनका कहना है आशिक विरा में नींदी बहुत कड़वी लगने लगती है और फिर भी वह अपने आपको या कहकर संबाल लेता है कि संसार में प्रेमी अपनी राते रख्तिम करते ही है नींद कड़वी कर लई तेरे विरा थे आशिकां करते है खून अशाम शाम मस्नवी के अत्रिक गवासी के अन्य काव्यों रूपों में मरसिया, शोगित, कसीदे और रुबायां भी देखने को मिलती है अपनी मदिरापान का उलेक करते हैं इस रुबाय में कभी गवासी का कहना है खुशियार कही न होए मस्ती मेरी, मैं साथ रंगी गई है यू हस्ती मेरी, जू चांग होर आफ्ताब आलम में मशूर है आज मैं परस्ती मेरी इसके साथ ही में अपना प्रपत्र समात करते हूं, धन्यवाद